नमस्कार, एक और वीडियो में आपका स्वागत है और आज का वीडियो जो है वो pmkisan से संबंधित है। आप लोगों को पता होगा कि प्रधानमंत्री किसान योजना यानी जिसको pmkisan योजना के नाम से जानते हैं, इसमें हर साल दो दो हजार करके तीन किस्तें किसानों को दी जाती है आर्थिक सहायता के रूप में। और अगर इस योजना का लाभ आपको नहीं मिल पा रहा है, आप योग्य हैं और आपको इस योजना का लाभ नहीं मिल पा रहा है, तो आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया खुशखबरी आई है। मैं आपको वो अभी दिखाऊंगा और साथ में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस प्रकार से इसमें एनरोल कर सकते हैं। फिर से एक बार pmkisan योजना में registration की प्रक्रिया स्टार्ट कर दी गई है। अगर आप अभी तक इसमें रजिस्टर्ड नहीं हैं, आप अगर एक रजिस्टर्ड फार्मर नहीं है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत में, तो वैसी स्थिति में आप अपना न्यू registration इसमें करा सकते हैं। बस ये बात ध्यान, ध्यान में रहना चाहिए कि आप जो है वो योग्य होना चाहिए। अगर आप योग्य नहीं है तो वैसी स्थिति में registration करने से भी आपको कोई फायदा नहीं मिलने वाला है। अगर आप रियली में योग्य हैं तो वैसी स्थिति में आप इसका लाभ ले सकते हैं। अब आप योग्य हैं कि नहीं हैं, इस चीज को अगर आप जानना चाहते हैं कि इसमें क्या है क्राइटेरिया, तो मैं आपको बता दूं कि pmkisan सम्मान निधि योजना में वैसे, अ, लोग जो है वो योग्य हैं जो किसी भी प्रकार से सरकारी नौकरी नहीं करता हो, जो किसान हो, और न-, मतलब एक परिवार में से एक व्यक्ति ही केवल योग्य है। और एक परिवार का मतलब हुआ माता पिता और 18 साल से कम उम्र के बच्चे। अगर ऐसा है, मतलब आपके परिवार में, आ-, आपके एक परिवार में जो है वो एक व्यक्ति को इस योजना का लाभ मिलेगा। और एक परिवार का मतलब हुआ कि माता पिता और उसका 18 साल से कम उम्र का बच्चा। अगर पति पत्नी दोनों इस योजना का लाभ ले रहे हैं तो ये गलत है और आपके ऊपर कानूनी कार्रवाई हो सकती है। तो इसीलिए आप ऐसा बिल्कुल भी ना करें। योजना में जिस प्रकार से नियम एवं शर्तें दी गई है उसी आधार पर आप करें, ठीक है। अगर आप सरकारी नौकरी भी करते हैं तो अगर आप ग्रुप डी में हैं या क्लास 4 या एमटीएस जॉब में हैं तो भी आप इस योजना का लाभ ले सकते हैं। यहाँ पर आप देखिए लिखा हुआ है कि all superannuated retired pensioner whose monthly pension is R S ten thousand और more excluding multitasking staff class 4 group D employ of above category, यानी इन सबों के ग्रुप में अगर आप हैं तो वैसे स्थिति में, में आप इस योजना का लाभ ले सकते हैं। और इन सब ग्रुप से अलग अगर आप हैं, ग्रुप सी में है, ग्रुप बी में है, ए में है, तो आप इस योजना का लाभ नहीं ले सकते हैं। मतलब सरकारी नौकरी होते हुए भी आप इस योजना का लाभ ले सकते हैं, बट शर्त ये होना चाहिए कि एमटीएस या ग्रुप डी का नौकरी होना चाहिए या क्लास 4 का नौकरी होना चाहिए। और इसके अलावा एक परिवार में एक ही व्यक्ति इसका लाभ ले सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूं कि आप इस योजना में अपना registration कैसे करेंगे। तो यही है वो वेबसाइट प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की। और जब आप इस वेबसाइट पर आएंगे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहां से जब आप इस वेबसाइट पर आएंगे तो यहाँ देखिए लिखा हुआ है न्यू फार्मर registration, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके ऊपर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है यहाँ पर आ जाएगा आधार नंबर डालने का ऑप्शन, यहाँ पर मोबाइल नंबर डालने का ऑप्शन और यहाँ पर अपना राज्य सेलेक्ट करने का ऑप्शन। आप जिस राज्य से हैं उस राज्य को सेलेक्ट करेंगे और इसके अलावा यहाँ पर यहाँ कैप्चा कोड को डालेंगे, ये वाला जो कैप्चा है उसको इस घर में फिल करेंगे और गेट otp करेंगे, otp डालेंगे। उसके बाद जो जो डिटेल्स मांगा जाएगा वो सारा डिटेल्स आप डाल देंगे, आपका registration हो जाएगा। इससे पहले एक और बात यहाँ पर है, यहाँ देखिए ऊपर में दो ऑप्शन है, रूरल फार्मर registration और अर्बन फार्मर। रूरल का मतलब होता है ग्रामीण और अर्बन का मतलब होता है शहरी। अगर आप ग्रामीण क्षेत्र के किसान हैं तो वैसी स्थिति में आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, अगर आप शहरी क्षेत्र के किसान हैं तो वैसी स्थिति में आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे और बाकी सारा डिटेल्स डाल करके वैसा ही कर देंगे। लेकिन फिर भी एक समस्या आपके सामने आएगी, वो समस्या क्या है कि अगर आपने इसमें registration कर लिया फिर भी आपका एप्लीकेशन अप्रूव नहीं होगा, तो अप्रूव कराने के लिए आपको अपना ब्लॉक में जाना होगा। ब्लॉक में एक पार्ट होता है अंचल का, सर्किल जिसको बोलते हैं अंग्रेजी में, और वहां का जो हेड ऑफिसर होता है उसको बोलते हैं सर्किल ऑफिसर, सीओ के नाम से उसको जाना जाता है। उनके पास जाना होगा। अगर आप योग्य हैं तो अपना सारा डॉक्यूमेंट वगैरह लेकर के जाइए, ओरिजिनल में भी और फोटोकॉपी में भी, और वहां उनसे आप बात कीजिए कि सर हम योग्य हैं, मेरा जो है वो एप्लीकेशन अप्रूव कर दिया जाए। अगर आप योग्य होंगे आपके डॉक्यूमेंट को जांच करते हुए वहां से अप्रूव कर दिया जाएगा और फिर आपको इस योजना का लाभ मिलना प्रारंभ हो जाएगा। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का लाभ जो है वो आपको मिलना प्रारंभ हो जाएगा। बस आपको करना क्या है, सबसे पहले यहाँ registration करना है। registration करने के बाद अपना जो जो डॉक्यूमेंट डिटेल्स मांगा जाएगा वो सारा यहाँ पर डाल देना है। वही सारे डॉक्यूमेंट को ओरिजिनल और फोटोकॉपी करके आपको चल जाना है सीओ ऑफिस, सर्किल ऑफिसर के पास चल जाना है। वहां जाकर के आप, आपको उनसे निवेदन करना है कि सर हम योग्य हैं, हमको इस योजना का लाभ नहीं मिल रहा है, आपके एप्लीकेशन को अप्रूव कर देंगे, आपको इस योजना का लाभ मिल जाएगा। तो इस प्रकार से आप इस योजना का लाभ ले सकते हैं। इसके अलावा एक और महत्वपूर्ण बात मैं बताना चाहता हूं कि इस योजना में बहुत सारे किसानों का जमीनी डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं है, उस डॉक्यूमेंट को भी आप वहीं से यानी सर्किल ऑफिस से जाकर के आप जमीन से संबंधित डॉक्यूमेंट को अपलोड करा सकते हैं। इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी कई वीडियोस बनाया हुआ है। लैंड सीडिंग जिसका नो है वो अपने ब्लॉक में जाइए, वहां पर सर्किल ऑफिसर से आप भेंट कीजिए और उनसे जो है वो सारा डॉक्यूमेंट आप लेते जाइएगा ओरिजिनल और फोटोकॉपी में, और वहां जाकर के जमीनी संबंधित डॉक्यूमेंट को अपलोड करा दीजिए। दूसरा चीज है कि eKYC, eKYC अगर आपने पूरा नहीं किया हुआ है तो आप अपने नजदीकी प्रज्ञा केंद्र csc सेंटर जाइए, या फिर हमारे चैनल पर वीडियो भी है, आप खुद भी इस काम को eKYC कर सकते हैं। अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर जुड़ा हुआ है तो आप इस काम को खुद भी कर लीजिए, हमारे चैनल पर वीडियो है, उस वीडियो को देख करके। और तीसरा जो महत्वपूर्ण काम है, काम है वो आपके आधार कार्ड से बैंक खाता लिंक होना चाहिए। मतलब आपका जो है वो बैंक आधार से लिंक है कि नहीं, इस चीज को भी आप चेक कर लीजिए। चेक करने के लिए मैंने मेरे चैनल पर ऑलरेडी वीडियो है, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी वीडियोस का लिंक डाल दूंगा, वहां से आप देख करके खुद चेक कर लीजिए। और अगर लिंक नहीं है तो वैसे स्थिति में आप जिस बैंक में आपका खाता है उस बैंक में जाइए, वहां जाकर के बोलिए, वहां के बैंक में जाकर के कि हमको आधार लिंक कराना है, फिर आपका खाता आधार लिंक हो जाएगा। अगर ये तीनों आधार आपका हो जाएगा तो फिर आपको जो है वो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की किस्तें जो है वो मिलना शुरू हो जाएगा। जो पुराने फार्मर है जिनमें ये ये सारी समस्याएं हैं, जिनका जमीनी डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं है, आधार कार्ड से बैंक खाता लिंक नहीं है और eKYC पूरा नहीं है, उनको कोई किस्त नहीं मिलने वाला है आगे वाला। इसीलिए आप इन चीजों को ध्यान में रखते हुए और सारे काम को अतिशीघ्र करा लें। और इसी प्रकार से अन्य जानकारियों के लिए आप हमारे चैनल को देखते रहिए और बने रहिए हमारे चैनल के साथ। धन्यवाद।